तो कुछ दिन पहले iPadOS का अपडेट के ऊपर मैंने जो वीडियो बनाया था तब मैं आप लोग को बता दिया था कि इसी वीक में या फिर नेक्स्ट वीक में हम लोग को iPadOS sixteen point two point one देखने को मिलेगा और एक महीने के बाद जो iPadOS sixteen point three का जो अपडेट है या फिर iOS sixteen point three का जो ऑफिशियल जो स्टेबल वाला वर्जन है, जो स्टेबल वाला अपडेट है, वो हम लोग को एक महीने बाद देखने को मिलेगा। लेकिन सबको सरप्राइज करके एप्पल ने iPadOS sixteen point three और iOS sixteen point three का जो आरसी अपडेट है वो सभी iPadOS और iOS beta user के लिए रिलीज कर दिया। और जो लोग मेरे रेगुलर व्यूअर है उनको ये चीज पता है कि जो iOS और iPadOS का जो आरसी अपडेट होता है ना, वो जब iOS का जो स्टेबल वाला वर्जन लॉन्च होता है उससे कुछ दिन पहले आरसी अपडेट सभी iOS और iPadOS का जितने भी बीटा यूजर है सबके लिए रिलीज किया जाता है। क्योंकि iOS का जो अपडेट वर्जन रहता है उसमें सबसे पहले जितने भी सारे डेवलपर्स रहते हैं उनके लिए iOS sixteen point three का developer beta one, developer beta two release किया जाता है। फिर वही सब डेवलपर बीटा को जब और भी ज्यादा स्टेबल हो जाता है तब iOS sixteen point three का public beta one, public beta two में रिलीज किया जाता है। फिर जितने भी बीटा में बग्स वगैरह थे सब कुछ को जब फिक्स किया जाता है तभी जो स्टेबल वाला वर्जन रहता है वो सभी बीटा यूजर के लिए वही स्टेबल वाला वर्जन को रिलीज किया जाता है आरसी अपडेट के नाम से। आरसी अपडेट का फुल फॉर्म है रिलीज कैंडिडेट अपडेट और यही रिलीज कैंडिडेट अपडेट है जो आपका डिवाइस में आप लोग अगर बीटा यूज नहीं करते हो, आप लोग अगर नॉर्मल कोई सा भी आईपैड या फिर आईफोन यूज करते हो तो उसमें जो स्टेबल वाला वर्जन रहता है उसको हर एक बार में जो आरसी अपडेट होता है एग्जैक्टली सेम वर्जन को ही डाला जाता है, क्योंकि ये तो बीटा में स्टेबल वाला वर्जन है तो कोई सा भी और अपडेट का जरूरत नहीं है। तो यही आरसी अपडेट ही स्टेबल वाला वर्जन में डाला जाता है। I guess अभी तो आप लोग को क्लियर हो चुका होगा कि iOS और iPadOS का जो अपडेट है वो किस तरीके से काम करता है। तो अभी आरसी अपडेट जैसे सिक्सटीन पॉइंट थ्री का रिलीज हुआ है तो कुछ ही दिनों में iPadOS और iOS sixteen point three भी हम लोग को सभी डिवाइस में देखने को मिल जाएगा और उसका एग्जैक्टली डेट भी मैं आप लोगों को बताऊंगा। लेकिन उससे पहले मेरा iPad Air five में तो मैंने iPadOS sixteen point three का जो आरसी अपडेट था उसको इंस्टॉल कर लिया है। तो इसके अंदर जो परफॉर्मेंस है, इसका जो बैटरी हेल्थ है किस तरीके से ड्रेन होता है या फिर इसका जो बेंचमार्क स्कोर है वो मैं आप लोगों को बताऊंगा ताकि आप लोगों को भी क्लियर आइडिया हो जाए कि जब ये स्टेबल वाला वर्जन में आएगा तब आप लोग को इंस्टॉल करना चाहिए या फिर नहीं। इसी वीक में एप्पल ने नया मैकबुक प्रो, मैक मिनी और उसके साथ नया होमपॉड भी लॉन्च किया है। और एप्पल जब भी कोई नया हार्डवेयर लॉन्च करता है ना उसके साथ नया सॉफ्टवेयर भी लॉन्च करता है, तो इसीलिए डेढ़ महीने के बाद जो iOS और iPadOS sixteen point three हम लोग को देखने को मिलने वाला था वो इतना जल्दी देखने को मिल रहा है। तो सबसे पहले अगर हम लोग इसका बेंचमार्क का बात करें तो मेरा iPad Air five में जब iPadOS sixteen point three का जो पब्लिक बीटा टू था तब मैंने जब इसको टेस्ट किया तब इसका सिंगल कोर और मल्टी कोर आप लोग स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे होंगे। लेकिन अभी जब मैंने इसको अपडेट कर लिया ना आरसी अपडेट में, तब इसका जो बेंचमार्क स्कोर है वो बहुत ही ज्यादा इंप्रूव हुआ है। आप लोग सिंगल कोर में भी देख सकते हो कि बहुत ज्यादा इंप्रूवमेंट, थोड़ा ज्यादा ही हम लोग को स्कोर देखने को मिला है one thousand seven hundred fourteen और जो मल्टी कोर था उसमें भी इंप्रूवमेंट देखने को मिला है seven thousand two hundred ninety five। तो दोनों जगह पे काफी ज्यादा बेंचमार्क पे इंप्रूवमेंट हुआ है और बेंचमार्क में इतना इंप्रूवमेंट मतलब इसका जो परफॉर्मेंस है उसमें भी हम लोग को बहुत ज्यादा इंप्रूवमेंट देखने को मिला है। मैंने जब से इसको इंस्टॉल किया है और जब मैं इसको रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ इतना ज्यादा टाइम तो नहीं हुआ, लेकिन मैंने स्टिल आधा घंटा पैंतालीस मिनट्स तक थोड़ा मोड़ा पबजी खेला ताकि इसका जो परफॉर्मेंस है वो मैं थोड़ा समझ पाऊँ। वरना आप अगर नॉर्मल ऐप ओपन करोगे या फिर थोड़ा ब्राउजिंग भी करोगे तो उसमें जो जिटर फील होता है ना बीटा वाला वर्जन में, ये जो आरसी अपडेट था उसमें कोई सा भी आप लोग को थोड़ा सा भी जिटर लैग ये सब बिल्कुल भी फील नहीं होता। जो परफॉर्मेंस है वो नॉर्मली काफी ज्यादा अच्छा है। और अगर हम लोग गेम खेलते टाइम बात करें, बस पबजी नहीं, आप लोग अगर जेनसिन इंपैक्ट, माइनक्राफ्ट जैसे गेम भी खेलोगे ना तो उसमें कोई से भी आप लोग को लैग या फिर फ्रेम ड्रॉप्स देखने को नहीं मिलेगा। मैंने जितने भी आधा घंटा गेम खेला उसमें इसका जो परफॉर्मेंस है वो टॉप नॉच क्वालिटी का है। जैसा परफॉर्मेंस हम लोग को सिक्सटीन पॉइंट टू में देखने को मिला था वैसा ही परफॉर्मेंस हम लोग को सिक्सटीन पॉइंट थ्री में भी देखने को मिला है। परफॉर्मेंस में ऑन पेपर में थोड़ा सा इंप्रूवमेंट देखने को मिला है। आप अगर बेंचमार्क में टेस्ट करोगे तो जैसे कि मैं आप लोग को दिखाया कि थोड़ा सा हाई स्कोर किया है। और आप लोग जब वीडियो एडिट करते हो, वीडियो एडिट होने के बाद आप लोग वीडियो को रेंडर या फिर एक्सपोर्ट करते हो ना, तो उस टाइम में भी तो प्रोसेसर का बहुत ज्यादा जरूरत पड़ता है या फिर अच्छा सॉफ्टवेयर का भी जरूरत पड़ता है। तो उस टाइम में जो एक्सपोर्टिंग का टाइम रहता है वो सिक्सटीन पॉइंट टू में जैसा देखने को मिलता था उससे थोड़ा कम टाइम सिक्सटीन पॉइंट थ्री में देखने को मिलेगा, क्योंकि इसका जो परफॉर्मेंस है वो थोड़ा इंप्रूव हुआ है। लेकिन इसका जो बैटरी अगर उसका बात करो जो सबसे ज्यादा मेन कंसर्न है, क्योंकि अभी के टाइम में जितने लोग भी iPad mini six या फिर कोई सा भी आईपैड में सिक्सटीन पॉइंट टू को इंस्टॉल किया ना, वो सब यही बोलता है परफॉर्मेंस में कोई सा भी मतलब दिक्कत नहीं है, लेकिन इसका जो बैटरी है, जो बैटरी कंजम्पशन है वो बहुत ही ज्यादा फास्ट हो रहा है। और हाँ, ये चीज बहुत ही ज्यादा एक बड़ा इशू बन चुका है क्योंकि बहुत सारे यूजर इसके ऊपर ना एप्पल वालों को कंप्लेन किया है, जितने भी सारे फोरम वगैरह रहते हैं वहां पर। तो डेवलपर्स भी इसके ऊपर काम कर रहे हैं और आने वाला अपडेट में ये सब चीजें जो बैटरी इशू है ना वो सब चीजें फिक्स हो जाना चाहिए, क्योंकि सिक्सटीन पॉइंट थ्री का जो आरसी अपडेट है उसमें भी जो बैटरी ड्रेन है वो हम लोग को सिक्सटीन पॉइंट टू में जिस तरीके का बैटरी ड्रेन देखने को मिल रहा था वैसा ही एग्जैक्टली सेम बैटरी ड्रेन हो रहा है। कोई सा भी इतना इंप्रूवमेंट नहीं हुआ है बैटरी लाइफ में। और मेरा वीडियोस में बहुत सारे यूजर कमेंट करते हैं कि सिक्सटीन पॉइंट टू में अपडेट करने के बाद इसका जो बैटरी लाइफ है वो काफी जल्दी जा रहा है, परफॉर्मेंस में कोई सा भी दिक्कत नहीं है, लेकिन बैटरी बहुत ही जल्दी ड्रेन हो रहा है। तो फिलहाल आप लोग कुछ दिन रुक जाओ, iPad mini six में जब स्टेबल वाला वर्जन फाइनली लॉन्च हो जाएगा नेक्स्ट वीक में, तब मैं इसको इंस्टॉल करके आप लोग को बताऊंगा कि इसका जो परफॉर्मेंस है और जो बैटरी हेल्थ है वो कैसा है। वो वाला वीडियो देखने के बाद ही आप लोग डिसीजन लेना कि आप लोग को अपडेट करना चाहिए या फिर नहीं। बिना वीडियो देखे अगर आप लोग अपडेट कर देते हो ना तो कोई से भी प्रॉब्लम हो सकता है। तो आप लोग का अच्छा के लिए बोल रहा हूँ, मेरा वीडियो पहले देख लो, रिव्यू देख लो, उसके बाद ही आप लोग अपडेट करो और अपना डिसीजन लो अपडेट करना चाहिए या फिर नहीं, वरना कोई से भी प्रॉब्लम हो सकता है। क्या पता सिक्सटीन पॉइंट टू से ज्यादा बैटरी ड्रेन हम लोग को सिक्सटीन पॉइंट थ्री में देखने को मिल रहा है। तो स्टेबल वाला वर्जन के लिए रुक जाओ। और अगर एग्जैक्ट डेट बताऊं तो ये वाला स्क्रीनशॉट में आप लोग देख सकते हो, जो नया मैकबुक प्रो है और जो मैक मिनी है वो ट्वेंटी फोर्थ से सेल में आ जाएगा। तो उससे एक दिन पहले ट्वेंटी थर्ड जबकि मंडे है, मंडे से सैटरडे तक ट्वेंटी सेवेंथ के बीच में हम लोग को नेक्स्ट वाला जो अपडेट रहेगा iPadOS sixteen point three का वो सभी आईपैड में देखने को मिल जाएगा। और ये वाला वीडियो का बैकग्राउंड में मेरा गेम प्ले, मेरा वॉइस ओवर या फिर इस वीडियो का टॉपिक अगर कुछ भी आप लोग का अच्छा लगा तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करना, क्योंकि आप में से बहुत सारे व्यूअर्स मेरे वीडियोस को डेली देखते हो लेकिन इस चैनल को सब्सक्राइब ही नहीं करते। That's it for the video guys, मैं मिलूंगा नेक्स्ट वाला वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।